गोभेषाव थे हैं कॉर्ड बड़ी खबर की और ये बड़ी खबर आपको बता दें दिल्ली में बहापॉर्ट चुनाफ की गोष्णा कर दी घई है मेयर और डिफ्टी मेयर के चुनाफ के लिए तारीहों का अलान कर दिया गया है 26 सप्यल को होगा चुनाफ लोकसभा चुनाव के वोटिंग से पहले जुमद एक कुनाव पर होना है डिली में महापोर चुनाव की घुछना कर दी गई है मेयर और डिप्टी मेयर रफद के लिए चुनाव की तारीकों का इलान कर दिया गया है अपराजिता हमारी समाधता लगाता हमारे साथ बनी हुई है अपराजिता क्या कुछ जादा जानकारी महापोट चुनाव की घोशना कर दी गई अगर पिछली चुनाव जो हुई थी तो इसमें आमानी पार्टी की जो लीडर है शैली ओबराई मेर बनी थी और साथी डेप्टी मेर की हम बात करते हैं तो एले मोहमद इकबाल को दुबारा से मौका मिला था और साथ ही कुछ गर्मा गर्मी भी पिछली बार देखने को मेरा था बीजेपी के जो लीडर्स थे उनके द्वारा जो रिप्रेजेटेटिव थे उनके द्वारा वापस ले लिया गया था नॉमिनेशन चाहिए वो मेर का हुए देप्टी मेर का हुए तो इस बार कोशिश की जा रहे है कि शांती पूर्वी तरहिके से जो एलेक्शन होना है वो हो जाए तो 18 एप्रिल को नॉमिनेशन का लास डे है वही 26 एप्रिल को चुनाव होने है जी हेते बिल्कुल क्या कुछ स्थिती इस बार रहने वाली है कितना एहम और किस तरह से इस बार का चुनाव ये एहम रहने वाला है बिल्कु हितेन बहुत एहम रहने वाला है इस बार का चुनाव क्योंकि बिल्कुल देखिए लोकसवा चुनाव से तुरंट पहले ये चुनाव होने वाला है तो बहुत ही एहम हो जाता है ये चुनाव लोकसवा चुनाव के मत देने से और साथ ही देखिए बिल्कुल पहले जो दिल्ली की चुनाव होने वाले उसे थोड़ा ही पहले ये चुनाव होने वाले तो काफी खुद में एहम हो जाती है और कोशिश भी की जा रही है कि बहुत शान्ती पूरवक तरीके सो जाए यूँकि देखे हिदेन अगर हमें याद होगा जब पिछली बार मेरा की चुनाव होता है तो काफी गर्मा गर्मी भी देखने को अब ली थी तो ये भी कोशिश रहेगी ये शान्ती पूरवरी के सी तमाम चीज़ें हो जाए और लोगसभा चुनाव के मंदे नज़र ये जो चुनाव होने वाले वो काफी एहम रहने वाले है बिल्कु चलिए आप नज़र बनाए रखेगा प्राजिता तो दिल्ली में लोगसभा चुनाव से ठीक पहले ये चुनाव महापौर्ट रख का इलेक्शन इसके भी गोशना कर दी गई है श्री जारी कर दिया गया है